नमस्कार बच्चों, आज हम अपनी इकाई द्वितीय स्टार्ट शुरू करने जा रहे हैं। आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा हो चुकी है, अब इकाई द्वितीय हम शुरू करने जा रहे हैं। इसमें पाठ आठ, कक्षा तीस, तृतीय के लिए पाठ आठ, तीन सवाल। पाठ का नाम है तीन सवाल। पाठ प्रवेश, हमें कभी किसी परीक्षा से घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जो सवाल जितने अजीब होते हैं, उनके जवाब भी उसी तरह दिए जाते हैं। प्रस्तुत पाठ में यही बताया गया है। राजा अकबर दरबार में बैठे थे। सभी दरबारी, मंत्री आदि भी दरबार में उपस्थित थे। इन सभी में से राजा अकबर को बीरबल प्रिय थे और वे उनके मुख्य सलाहकार भी थे। दरबार में अलग अलग पदों व मंत्री पदों के बारे में विचार विमर्श हो रहा था। उनमें से एक मंत्री बीरबल का पद पाना चाहता था। उसे मालूम था कि बीरबल उससे ज़्यादा बुद्धिमान है, इसलिए उसने बीरबल को फंसाने की एक योजना बनाई। अकबर, आज हम सब अलग अलग पदों एवं मंत्री पदों के बारे में विचार विमर्श करेंगे। मंत्री, हुजूर, मेरी आपसे एक प्रार्थना है। अकबर, बताओ मंत्री, क्या कहना चाहते हो? मंत्री, हुजूर, मैं बीरबल से तीन सवाल पूछना चाहता हूँ। अगर बीरबल मेरे इन तीन सवालों के जवाब दे देंगे तो मैं उनकी बुद्धिमत्ता को स्वीकार कर लूँगा। बीरबल, जहाँ पना मैं मंत्री के तीनों सवालों के जवाब देने को तैयार हूँ, बताइए कौन से तीन सवाल है? इसमें राजा अकबर का दरबार लगा हुआ था। उसके दरबार में सभी मंत्री और उपस्थित थे। अकबर अकबर को सबसे प्रिय अपने मंत्री में से सबसे प्रिय था बीरबल और सभी उससे ईर्ष्या करते थे। तो कुछ मंत्री थे, जैसे एक मंत्री था जो बीरबल को अपने रास्ते से हटाना चाहता था, इसलिए उसने ऐसी बातें कही। उसने कहा कि मैं इसको तीन सवाल पूछने, पूछना चाहता हूँ। अगर ये मेरे तीन सवालों का जवाब दे देगा तो मैं मान लूँगा कि ये सर्वश्रेष्ठ है। मंत्री ने तीन सवाल पूछने शुरू किए। पहला सवाल, आकाश में कितने तारे हैं? दूसरा सवाल, धरती का केंद्र कहाँ है? तीसरा सवाल, सारे संसार में कितने स्त्री और कितने पुरुष है? मंत्री, बीरबल, अगर आप मेरे इन सवालों के जवाब नहीं दे पाए तो मुख्य सलाहकार का पद छोड़ने के लिए तैयार रहिएगा। बीरबल, ठीक है, आपके पहले सवाल का जवाब जहाँ बना। एक भेड़ मंगवाई जाई, भेड़ के शरीर पर जितने बाल होंगे, आकाश में उतने ही तारे होंगे। यदि यकीन न हो तो मंत्री जी गिन कर देख सकते हैं। जहाँ मंत्री ने पहले सवाल पूछा कि संसार में कितने तारे हैं तो बीरबल ने अपनी चतुराई से उसका क्या जवाब दिया कि एक भेड़ मंगवाई जाए और उसके शरीर के बाल को गिनो। भेड़ के शरीर के बाल कभी कोई गिने जाते हैं क्या? तो मंत्री इसमें हार गया।
दूसरा बीरबल, आपके लिए दूसरे सवाल का जवाब। बीरबल ने ज़मीन में कुछ लकीरें खींची तथा एक लोहे की छड़ को ज़मीन में गाड़ दिया और कहा, जहाँ पना इसी जगह धरती का केंद्र है, नहीं तो मंत्री जी पूरी धरती को नाप सकते हैं, नाप सकते हैं। इसी में देखो, अब धरती को कोई नाप सकता है क्या? कोई नहीं नाप सकता धरती को। अकबर, ठीक है, अब तीसरे सवाल का जवाब दो। बीरबल, आपके तीसरे सवाल का जवाब, जहाँ पना दुनिया में कुछ लोग ना तो स्त्री की श्रेणी में आते हैं और ना ही पुरुषों की श्रेणी में। जैसे कि ये मंत्री जी, ये महापुरुष है महाराज, यदि आप इनको मौत के घाट उतरवा दे तो मैं स्त्री पुरुष की सही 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 गिनती बता सकता हूँ। इसमें भी अकबर ने, बीरबल ने मंत्री को हरा दिया। मंत्री, हुजूर, मैं बीरबल की बुद्धिमानी को मान गया हूँ, मुझे मेरे सवालों के जवाब मिल गए हैं। अकबर ने दरबार में बीरबल की खूब तारीफ़ की और उसकी पीठ थपथपाई। धन्यवाद। अब पाठ तीन का अभ्यास कार्य। सही उत्तर के सामने राइट लगाइए। मंत्री ने बीरबल से कितने सवाल पूछे? तीन। बीरबल ने ज़मीन पर लकीरें खींची। बीरबल ने मंत्री को कहा, महापुरुष। अब इसका भाषा ज्ञान। उसे मालूम था कि बीरबल उससे ज़्यादा बुद्धिमान था। किसको मालूम था? मंत्री को। अगर आप तीन सवालों का जवाब दे देंगे, ये किस, आप किसके लिए आए हैं? बीरबल। मेरी आपसे एक प्रार्थना है, मेरी किसके लिए आया है? अकबर के लिए। यदि आप इनको मौत के घाट उतार दे, आप किन के लिए आए हैं? अकबर। प्रश्न नंबर दो, भाषा को सरल एवं प्रभावशाली बनाने के लिए अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। अनेक शब्दों को उनके दिए गए उचित शब्द से मिलाइए। जो आलस करता हो, आलसी, जो डरता हो, डरपोक, सप्ताह में एक बार होने वाला वार्षिक, साप्ताहिक, जो खेती करता हो, किसान, दूसरे देश की वस्तु, विदेशी, जो कभी न मरे, अमर, जिनके माता, जिसके माता पिता न हो, अनाथ। ये उदाहरण के अनु, ये प्रश्न नंबर तीन आपको नहीं करना है। अब आपको ये कार्य आपकी हिंदी की कॉपी के अंदर आपको करना है। इकाई दो डाल के पेज नंबर चौपन का चित्र बनाना है और आपको रंग भरना है। पाठ आठ, तीन सवाल। पहला है आपके श्रुतलेख। जहाँ पना श्रुतलेख आपको तीन बार करने हैं। जहाँ पना बुद्धिमान, योजना, सवाल, प्रार्थना, आकाश, तारीफ़, धरती, संसार, केंद्र। उसके बाद आपको अगले पेज पे शब्दार्थ करने हैं। शब्दार्थ आपकी किताब पेज नंबर सत्तावन पर है, जिसे आपको कॉपी में करने हैं।
कार्य हमेशा साफ़ सुथरा करना है, एकदम एकदम से साफ़ सुथरी लेखनी में वर्क आपको कार्य करना है। प्रश्न उत्तर, एक या दो शब्दों में उत्तर। पहला प्रश्न, मंत्री ने किससे प्रार्थना की? अकबर से। दूसरा प्रश्न, मंत्री तीन सवाल किससे पूछना चाहता था? बीरबल से। प्रश्न नंबर तीन, मंत्री कौन सा पद पाना चाहता था? मुख्य सलाहकार का। प्रश्न नंबर चार, हमें किस चीज़ से घबराना नहीं चाहिए किसी भी परीक्षा से? प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न नंबर एक, अकबर ने सभी दरबारियों से किस पर विचार विमर्श करने की बात कही? अकबर ने सभी दरबारियों से अलग अलग पदों एवं मंत्री पदों के बारे में विचार विमर्श करने की बात कही। प्रश्न नंबर दो, बीरबल ने पहले सवाल का क्या जवाब दिया? उत्तर, बीरबल ने कहा, भेड़ के शरीर पर जितने बाल होंगे उतने ही आकाश में तारे होंगे। प्रश्न नंबर तीन, बीरबल ने दूसरे सवाल का जवाब क्या दिया? दूसरे सवाल के जवाब में बीरबल ने ज़मीन पर कुछ लकीरें खींचकर कहा, एक लोहे की छड़ को ज़मीन में गाड़ दिया और कहा कि यही धरती का केंद्र है। प्रश्न नंबर चार, बीरबल ने तीसरे सवाल का क्या जवाब दिया? बीरबल ने तीसरे सवाल के जवाब में मंत्री जी को महापुरुष बताया। ये सब कार्य आपको अपनी हिंदी की कॉपी के अंदर एकदम साफ़ सुथरे लेखनी में कार्य करना है। धन्यवाद।